हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका ऑब्जेक्टिव Judiciary में। आशा करते हैं आप लोग बढ़िया होंगे। फ्रेंड्स, पिछले टॉपिक में हमने पढ़ा था अरेस्ट हाउ मेड। अब अरेस्ट कोई व्यक्ति हो गया है, अब उसके बाद का क्या प्रोसीजर होगा उसको आज हम देखेंगे। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है राइट ऑफ Arrested Person. तो अब Arrested Person के क्या-क्या अधिकार होंगे आज उसको हम डिस्कस करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अगर अच्छी लगे तो उसको लाइक ज़रूर दबा दीजिएगा और बेल आइकन की घंटी को दबा दीजिएगा ताकि हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। ठीक है फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं आज का हमारा topic right of Arrested Person. जैसा कि फ्रेंड्स हम लोग जानते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन के अलावा और भी कई जगह हैं हम Arrested Person को राइट्स दिए गए हैं। तो आज हम Cr.P.C और कॉन्स्टिट्यूशन को दोनों को साथ में लेके चलेंगे कि Cr.P.C का कौन सा सेक्शन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन के फंडामेंटल राइट का स्टेचुरी एप्लीकेशन है, वो सब भी देखेंगे। तो आइए पढ़ते हैं। ये छः राइट जो आपकी स्क्रीन पे दिख रहे हैं, ये छः राइट जो हैं Arrested Person को मिले हैं। पहला है right to know the ground of arrest. जो व्यक्ति अरेस्ट हो जाता है उसको यह जानने का अधिकार है कि भैया किस लिए वो अरेस्ट हुआ है। दूसरा जो उसका अधिकार है right to right to be inform about the release on bail. क्या वो व्यक्ति बेल पे रिलीज हो सकता है, यह भी उसको जानने का अधिकार है। तीसरा है production before the magistrate without delay and within twenty four hour. That is कि मजिस्ट अरेस्ट होने के बाद उसको 24 घंटे के भीतर मजिस्ट्रेट के सामने बिना देर किए उसको प्रस्तुत करें। अगर 24 घंटे से ज़्यादा उसको डिटेन रखे हैं तो ये इलीगल होगा। चौथा, right to consult a legal practitioner. अब जो व्यक्ति अरेस्ट हो गया है तो भैया वो अपने वकील से मिलेगा कि नहीं मिलेगा, स्वाभाविक है मिलेगा ही, तो यह भी उसका एक अधिकार है। Right of free legal aid, विधिक सहायता, विधिक सहायता उसको फ्री में मिले यह भी उसको एक अधिकार है। अब ऐसा नहीं है कि सबको मिलता है, लेकिन वो जब हम आगे पढ़ेंगे तब उसको बताते हैं। फिर छठवां हमारा आता है right to be examine by medical practitioner, मतलब वो अपना मेडिकल प्रैक्टिशनर से परीक्षण करवाए। जो हमारे डॉक्टर साहब लोग होते हैं सरकारी अस्पताल में, वो जो है उनसे अपना परीक्षण करवाए अरेस्टेड होने के बाद कि भाई कोई मारा है कि नहीं मारा है, कि कितनी चोट लगी है कितनी नहीं लगी है, कि पुलिस वाले मारे हैं कि नहीं मारे, ये सब चीज़ें इसमें नोट होंगी। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं, एक एक राइट को हम पूरा डिस्कस करेंगे। Right to know the ground of arrest जो हमारा पहला राइट है, इससे जो रिलेटेड हमारा प्रोविजन है वो आर्टिकल 22(1 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया और साथ में Cr.P.C के सेक्शन 50, 50 ए, 55, 75 ये सब दिए गए हैं। हम इन सभी प्रोविजंस को देखते हैं। आर्टिकल 22 क्लॉज 1, इसमें हमें प्रोवाइड किया गया है कि no person who is arrested shall be detained in custody without being informed as soon as the ground of arrest. किसी भी व्यक्ति को जिसको कस्टडी में डिटेन किया गया है उसको तुरंत ही तुरंत जितनी जल्दी हो सके उसको बताया जाएगा कि किस आधार पे उसको अरेस्ट किया गया है। और सेक्शन 50 और 75 is statutory application of fundamental right, जो हमारा फंडामेंटल राइट है और इसका एप्लीकेशन है हमारा सेक्शन 50 और 75। 50 क्या कहता है? Person arrested to be inform the ground of arrest and right of right to bail. मतलब जो पर्सन अरेस्ट किया गया है उसको इन्फॉर्म करो भैया आप किस आधार पे, किस ग्राउंड पे, किस ऑफेंस के लिए आपको अरेस्ट किया गया है और क्या आपको बेल का राइट है या नहीं है। और आगे बढ़ते हैं सेक्शन 50 से, obligation of person making arrest to inform about the arrest E T C to nominate person. अब जिस व्यक्ति को अरेस्ट किया गया है, ठीक है, वो एक पर्सन का नाम बताएगा, वो चाहे उसका रिलेटिव हो सकता है या फ्रेंड्स हो सकता है या कोई भी हो सकता है, वो नॉमिनेटेड पर्सन है। और जिस जो व्यक्ति अरेस्ट किया है वो उसकी जिम्मेदारी है कि नॉमिनेटेड पर्सन को ये इन्फॉर्म करे कि भाई आपका ये फलाना आदमी गिरफ्तार हो गया है। सेक्शन 55, procedure when police officer deputes subordinate to arrest without warrant. Generally friend, अगर कोई सीनियर किसी काम से बाहर रहता है या वो एब्सेंस रहता है तो वो अपने सबॉर्डिनेट को जो है वो लिखित में ऑर्डर देगा कि आप इस व्यक्ति को पकड़ो, इस और किस कारण से उसको पकड़ा जा रहा है ये भी उसको देगा और उसका नाम उस पर लिखेगा, तभी वो सबॉर्डिनेट उसको पकड़ पाएगा। सबॉर्डिनेट को अगर केवल मुंह से बोल देना कि आप जाओ फलाना व्यक्ति पकड़ लो तो वो नहीं पकड़ेगा और उस, वो इसमें कोई इलीगलिटी नहीं है। लेकिन अगर आप सबॉर्डिनेट को कह रहे हो, कोई ऑर्डर दे रहे हो कि हमें किसी व्यक्ति को अरेस्ट करना है वो भी विदाउट वारंट, तो आप उसको लिखित में देंगे कि सबॉर्डिनेट का जो रहेगा पुलिस ऑफिसर उसका नाम रहेगा और किस व्यक्ति को पकड़ना उसको आइडेंटिफिकेशन रहेगा और किस कॉज के लिए पकड़ना ये भी उसमें लिखा रहेगा। ठीक है फ्रेंड। सेक्शन 75, notification of substance of warrant. फिर जिस व्यक्ति को हम पकड़ रहे हैं उसको पकड़ने का पूरा सार बताएंगे, उसको जो है अरेस्ट करने का पूरा सार बताएंगे और ज़रूरत पड़ी तो उसको वारंट भी दिखाएंगे, जब तक कि विदाउट वारंट अरेस्ट नहीं कर रहे हो। बिना वारंट में आप अरेस्ट में वारंट आपके पास रहेगा नहीं तो दिखाएंगे कहाँ से। तो मतलब आपके पास वारंट होना चाहिए, जिस केस में आप वारंट है आप उसको अरेस्ट करें तो उस केस में आप वारंट दिखाएंगे और अगर वारंट नहीं है तो किस आधार पर अरेस्ट कर रहे हैं वो बताएंगे। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट राइट की तरफ।
Right to be inform about the right release on bail, इससे जो रिलेटेड हमारा प्रोविजन है वो सेक्शन 50 सब सेक्शन 2 में दिया गया है। इसमें क्या है कि this section provide that where police officer arrest without warrant, जहाँ पे कोई पुलिस ऑफिसर अरेस्ट करता है किसी व्यक्ति को बिना वारंट के, other than person accused of non bailable offence, केवल उन अक्यूज को छोड़ के जो नॉन बेलेबल ऑफेंस कमिट किए हैं। अगर कोई व्यक्ति है जो कोई ऑफेंस कमिट किया है नॉन बेलेबल ऑफेंस, उसके लिए ये सेक्शन नहीं है। He shall inform the person arrested that he is entitled to release on bail. वह जो अरेस्ट कर रहा है, अरेस्ट किए हुए व्यक्ति को यह बताएगा कि आप इंटाइटल हैं कि नहीं हैं बेल पे रिलीज होने के, और अगर वो है तो he may arrange the surety in this in his behalf, तो वह एक श्योरिटी प्रस्तुत कर दे और बेल ले ले। ठीक फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट राइट की तरफ। Production before magistrate without delay and within twenty four hour. तो ये सब जानते हैं कि जो भी पर्सन अरेस्ट हुआ है, अरेस्ट होने के बाद उसको 24 घंटे से ज़्यादा उसको डिटेन नहीं करना है, 24 घंटे के अंदर अंदर उसको मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करना है। और नेसेसरी टाइम वाला कॉन्सेप्ट ये है कि नेसेसरी टाइम अगर आने जाने में जो लग रहा है उसको एक्सक्लूड कर दिया गया है। केवल डिटेंशन की यहाँ बात हुई है कि 24 घंटे से ज़्यादा डिटेंशन नहीं होगा, आने जाने का जो नेसेसरी टाइम है वो एक्सक्लूड है। ठीक है, इससे रिलेटेड जो हमारा प्रोविजन है वो आर्टिकल 22 सब क्लॉज 2 है कॉन्स्टिट्यूशन में, और Cr.P.C. में हमारा छप्पन, सत्तावन, छिहत्तर और 167 है। तो आर्टिकल 22 क्लॉज 2 क्या कहता है कि right of to produce before magistrate arrested person within 24 hour, magistrate के सामने अरेस्टेड पर्सन को 24 घंटे के भीतर भीतर प्रस्तुत करना। और सेक्शन छप्पन हमारा Cr.P.C. का क्या कहता है, person arrest to be taken before magistrate और officer in charge of police station, जो पर्सन जो व्यक्ति अरेस्ट किया गया है उसको या तो मजिस्ट्रेट के सामने या थानाध्यक्ष के सामने प्रस्तुत करना। सत्तावन कहता है person arrested not to be detain more than twenty four hour, जो पर्सन अरेस्ट किया गया है उसको 24 घंटे से ज़्यादा डिटेन नहीं रखना है। सेक्शन छिहत्तर है person arrest to be brought before the court without delay, जो पर्सन अरेस्ट किया गया है उसको जो है कोर्ट के सामने, कोर्ट के सामने समक्ष प्रस्तुत किया जाए बिना देरी के। Section one sixty seven procedure monitoring can not be completed, तो क्या प्रोसीजर होगा अगर इन्वेस्टिगेशन चल रही है और 24 घंटे के भीतर इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुई तो उसके बाद उसका क्या प्रोसीजर है, या अगर हम लोग आगे पढ़ेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये इनका दिया है। तो यहाँ से हम लोग देख सकते हैं कि सेक्शन छप्पन, सत्तावन, छिहत्तर, एक सौ सड़सठ क्या है, स्टेचुरी एप्लीकेशन है किसके, fundamental right of article 22 clause 2 के। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट राइट की तरफ।
Right to consult a legal practitioner, arrest हो गए हैं, वकील से मिलना है तो ये आपका राइट है, आप मिल सकते हैं। जिससे रिलेटेड हमारा प्रोविजन है वो आर्टिकल 22 क्लॉज 1 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन और सेक्शन 41 डी जो हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ चुका है, और सेक्शन 303। तो आर्टिकल से शुरुआत करते हैं। Right to consult and represented by a lawyer of his choice, मतलब ये आपका फंडामेंटल राइट है कि अगर आपको अरेस्ट हो गया है तो आप कंसल्ट कर सकते हैं या किसी प्लीडर या वकील के द्वारा रिप्रेजेंट कर सकें। 41 D right of arrested person to meet an advocate of his choice during interrogation. Arrest होने के बाद पूछताछ के दौरान आप अपने वकील से मिल सकते हैं, ये हम लोगों ने डिस्कस कर चुका है। सेक्शन 303 right of person अरे right of person against whom proceeding are institute to be defend. जो व्यक्ति को अरेस्ट किया गया है वो उसके पास वह अधिकार है कि अपने प्लीडर द्वारा रिप्रेजेंट के लिए जाए और अपना प्रतिरक्षा कर सके, डिफेंड कर सके। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट राइट की तरफ बढ़ते हैं। Right to free legal aid, विधिक सहायता। अगर किसी क्रिमिनल कोर्ट में सेशन कोर्ट के समक्ष मामला चल रहा है और सेशन कोर्ट में लगता है कि यह व्यक्ति के पास पर्याप्त साधन नहीं है कि कोई प्लीडर कर सके, तो सेशन न्यायालय उसको एक राज्य सरकार के खर्चे पर एक प्लीडर देगा। और प्लीडर देने का क्या रूल होगा क्या नहीं, वो हाई कोर्ट राज्य सरकार के कंसल्टेशन के बाद इससे संबंधित रूल बना सकती है, जो कि हमारा दिया गया है सेक्शन 304 ऑफ Cr.P.C. में। ठीक है फ्रेंड, तो right of free legal aid में रिलेटेड प्रोविजन हमारा आर्टिकल 21 है और 39 ए है और Cr.P.C. में 304 है। तो आर्टिकल 21 से शुरू करते हैं, जो कि सब जानते हैं right to life and personal liberty. But क्या फ्री लीगल एड इसके अंतर्गत आता है? तो M H Hoskote versus state of Maharashtra के केस में ये हेल्ड हुआ कि right to free legal aid is part and parcel of right to life and liberty. तो मतलब आपका क्वेश्चन अब नहीं रहेगा क्योंकि ये हेल्ड हो चुका है कि right to free legal aid comes under the right to life और पर्सनल लिबर्टी। क्या राइट टू, अ, मतलब, अ, मुफ्त में जो है विधिक सहायता का अधिकार क्या राइट टू लाइफ और पर्सनल, अ, पर्सनल लिबर्टी आर्टिकल 21 के अंतर्गत आता है कि नहीं? तो M H Hoskote versus state of Maharashtra की केस से आप आंसर दे सकते हैं कि यस आता है, क्योंकि इसमें हेल्ड हुआ है कि right to free legal aid is a part and parcel of right to life and personal liberty. Next आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, आर्टिकल 39 ए ये भी हम देखेंगे हमारा। तो इक्वल जस्टिस ने फ्री लीगल एड की बात कर रही है, तो मतलब इससे भी समझ सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में इसका भी एक और प्रावधान दिया गया है। और लास्ट हमारा जिससे रिलेटेड सेक्शन है 304, legal aid to accused at state expense in certain cases. जैसे मामला क्रिमिनल कोर्ट में चल रहा है, सेशन न्यायालय के समक्ष चल रहा है और सेशन जज को लगता है या वहाँ के जज को लगता है कि, अ, जो भी जज हो कि अगर लगता है कि इनके पास मतलब एक्यूज्ड के पास पर्याप्त साधन नहीं है कि वो कोई प्लीडर कर सके, और तब जो है कि वहाँ जो जज रहेंगे वो इनको एक प्लीडर मुहैया कराएंगे कि अपना अपना जो है केस डिफेंड करा सके किसी प्लीडर के द्वारा। और प्लीडर को कैसे चुनना है, कैसे नहीं चुनना है, इससे संबंधित जो रूल होगा वो हाई कोर्ट बनाएगा और हाई कोर्ट ये रूल बनाएगा और राज्य सरकार से कंसल्टेशन के बाद बनाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट राइट की तरफ। Right to be examine by medical practitioner. जो पर्सन है अरेस्टेड वो अपना परीक्षण करवाएगा, ये उसका अधिकार है कि वो अपना परीक्षण करवाए। किससे करवाएगा? मेडिकल प्रैक्टिशनर से। कौन से मेडिकल प्रैक्टिशनर? किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल से नहीं फ्रेंड्स, वो सरकारी हॉस्पिटल के से जो है अपना परीक्षण करवाएगा। और कई मामलों में पुलिस ऑफिसर खुद रिक्वेस्ट करते हैं, एक तो request of the police officer, police officer के रिक्वेस्ट पे मेडिकल प्रैक्टिशनर जो है Arrested Person का या एक्यूज्ड पर्सन का परीक्षण करती हैं कि उनको कोई चोट लगा है या नहीं लगा है, कि कैसा कैसा चीज़ है, ये सब और ब्यौरा वो तैयार करते हैं। तो इनसे जो रिलेटेड हमारा प्रोविजन है वो सेक्शन 53, 54 एंड 55 ए है। 53 क्या कहता है? Examine of accused, accused person का एग्जामिनेशन किसके द्वारा? By medical practitioner at the request of police officer. Police officer के रिक्वेस्ट पर मेडिकल प्रैक्टिशनर द्वारा एक्यूज्ड का एग्जामिनेशन। और 54 क्या कहता है? Examination of arrested person by medical officer, medical officer द्वारा अरेस्टेड पर्सन का एग्जामिनेशन। तो 53, 54 में आपका ये हो गया। 55 ए है कि भैया आप किसी को अगर कस्टडी कर रहे हो, डिटेन कर रहे हो, तो उसकी हेल्थ सेफ्टी का ध्यान भी किसको करेंगे? आप ही को रखना पड़ेगा। अगर आप किसी व्यक्ति को अरेस्ट किए हैं, आप मान लीजिए आप पुलिस ऑफिसर हैं या एनी प्राइवेट ऑफिसर हैं, किसी भी व्यक्ति को आप आपने अरेस्ट किया है तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि उसके हेल्थ के और उसके सेफ्टी की जिम्मेदारी आपकी होगी। इसके संबंध में केस है Sheela versus versus state of Maharashtra. इसमें क्या हेल्ड हुआ था कि accused person must be informed by magistrate about his right to be medical examine. जो एक्यूज्ड पर्सन होगा उसको इन्फॉर्म करेगा कौन? मजिस्ट्रेट। और इसमें वर्ड लिखा मस्ट बी इन्फॉर्म, <clears throat> मतलब मजिस्ट्रेट उसको सुनिश्चित करेगा कि एक्यूज्ड पर्सन उसको बताएगा कि भैया एक्यूज्ड पर्सन आपके पास राइट है कि आप मेडिकल एग्जामिन करा लो, तो कराए हो कि नहीं उससे पूछ, अपना सूचना उसको दे देगा। ये मस्ट लगाया वर्ड यानी कि ज़रूर से देगा, इसमें कोई शुड देना चाहिए। और ये लीगल वर्ड्स हैं तो इसमें डिक्शनरी नहीं है, इसी में मैंडेटरी कर दिया है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स।
हमारे ये राइट्स जो हैं, छः राइट्स, वो उसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया है और सम अदर प्रोविजंस हैं अरेस्ट से रिलेटेड, उसको हम देख लेते हैं एक नज़र में। 51 search of arrested person. Search of arrested person, आप किसी व्यक्ति को अरेस्ट कर लिए हैं, पी ओ, पी ओ या यानी प्राइवेट ऑफिसर उसको अरेस्ट कर लिया है, अब वह या तो बेल नहीं ले पा रहा, या तो उसका जो ऑफेंस है जिसके लिए वो अरेस्ट किया गया या तो बेलेबल नहीं है, या तो बेलेबल है और वो बेल नहीं ले पा रहा है, तब इस केस में उस व्यक्ति को जिसको अरेस्ट किया गया है उसकी तलाशी होगी और तलाशी होने के पास उसके जो नेसेसरी, अ, पहनावे की चीज़ें हैं उनको छोड़ के बाकी सब चीज़ें क्या होंगी, रख ली जाएंगी और उसको एक नोट में रख बना लिया जाएगा कि इनका क्या-क्या सामान है, वो सब जब्त करके नोट उसको एक कागज़ में नोट कर लेंगे, एक फॉर्म होगा उसमें नोट कर लेंगे कि इनका क्या-क्या सामान है, क्या-क्या निकला है इनके पास से और वो क्या-क्या जमा है। अगर उनके पास कोई ऑफेंसिव वेपन प्राप्त होता है, जैसे हथियार, चाकू, बंदूक, कट्टा, बम, ये सब जो अगर उनसे प्राप्त हो रहा है तो वो भी पुलिस ऑफिसर के पास पावर है कि उसको साइज कर ले। और ये पावर जो उनको मिला है वो सेक्शन 52 से मिला है कि सेक्शन 52 में दिया है power to seize offensive weapon. तलाशी के दौरान, सर्च के दौरान अगर कोई उनको ऑफेंसिव वेपन मिलता है तो वो उसको क्या कर लेंगे, जब्त कर लेंगे। 53 जो कि हम लोग पढ़ चुके हैं कि examination of accused by medical practitioner at the request of PO. इसमें केस हुआ था Ritesh versus state of UP and others. इसमें मजिस्ट्रेट हैज पावर, मजिस्ट्रेट के पास शक्ति है to direct the accused, accused को निर्देश देगी तो to give voice sample during investigation without his consent, बिना उसकी सहमति के इन्वेस्टिगेशन के दौरान वो अपना वॉइस सैंपल देगा। नेक्स्ट सेक्शन में देखते हैं section 53 A, examination of person accused by rape by accused of rape by medical practitioner. मतलब अब कोई एक्यूज है जो कि रेप के मामले में वो हुआ है, कोई व्यक्ति जो रेप के मामले में एक्यूज्ड है उसका एग्जामिनेशन भी होगा मेडिकल प्रैक्टिशनर द्वारा, और ये बहुत ही ज़रूरी है, इसको तुरंत का तुरंत जो है इसको करना चाहिए। आइडेंटिफ-, सेक्शन 54 A, identification of accused, accused का शिनाख्त करवाना। अब जो व्यक्ति पकड़ा गया है ये कैसे माने कि ये व्यक्ति एक्यूज्ड है या नहीं है, इसकी शिनाख्त कराने के लिए जो बाहरी पर्सन जो हमारे विटनेस रहेंगे उनके द्वारा जो है इनका शिनाख्त करवाया जाएगा। इससे रिलेटेड हमारा प्रोविजन शायद सेक्शन 9 ऑफ एविडेंस है, आप देख लीजिएगा। आइडेंटिफिकेशन परेड, तो अब ये कैसे होगा? ये रच, इसको शिनाख्त आइडेंटिफिकेशन करने का आदेश कोर्ट देगी किसके रिक्वेस्ट पे? पुलिस ऑफिसर के रिक्वेस्ट पे कि भाई फलाना जो एक्यूज पर्सन है इसका शनाख्त कराना ज़रूरी है। अब इसका शिनाख्त जो भी करेगा, अगर शिनाख्त करने वाला व्यक्ति, आइडेंटिफिकेशन करने वाला व्यक्ति मेंटली या फिजिकली डिसेबल है तो जुडिशियल मजिस्ट्रेट के समक्ष ये आइडेंटिफिकेशन होगा, और अगर और अगर क्या उसका वीडियोग्राफ भी होगा। इसका सेकंड प्रोविजन दिया था 54 ए का कि मेंटली फिजिकली डिसेबल्ड है तो जुडिशियल मजिस्ट्रेट के सामने उसका शिनाख्त होगा और वीडियोग्राफी होगा। अब section 55 A health and safety of accused, ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है कि जो व्यक्ति अरेस्ट करेगा ये उसकी जिम्मेदारी है कि अरेस्टेड पर्सन के हेल्थ और सेफ्टी का ध्यान रखे, चाय पानी पूछ ले। Power on escape to pursue and retake, जो व्यक्ति अरेस्ट किया है या जिनकी कस्टडी में है, अरेस्टेड व्यक्ति अगर भाग जा रहा है या प्रयत्न कर रहा है भागने का या भाग चुका है तो उसका पीछा करे और उसको अपनी कस्टडी में वापस कर ले, यानी कि री अरेस्ट करें। अब वो भाग के अगर भारत के किसी कोने में जा रहा है तो पुलिस ऑफिसर भी किसी भी कोने में जहाँ पे वो है उसको पकड़ के दबोच सकता है, वापस से अरेस्ट कर सकता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज का वीडियो हमारा यहीं ख़त्म होता है। वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी जरूर दबाएं। अगर आपको कोई सजेशन देना हो या कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। Thank you.